ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। हर अच्छे आदमी का ये प्रश्न होता है कि हमारे साथ बुरा क्यों होता है। हम हमेशा लोगों के साथ भलाई करते हैं, उनकी मदद करते हैं, हमसे जो भी अच्छा बन पाता है निस्वार्थ भाव से हम सामने वाले व्यक्ति के बारे में अच्छा ही करते हैं, लेकिन उसके बाद भी भगवान हमारे साथ बुरा क्यों करता है, भगवान हमारे साथ चीज़ें ख़राब क्यों करता है। और हमारे मन में बस ये जो एक नकारात्मकता है ये बहुत हद तक घर कर जाती है। हम इससे बहुत निराश हो जाते हैं, बहुत हताश हो जाते हैं और बहुत नेगेटिव अपने बारे में सोचना शुरू कर देते हैं और हमारी एक धारणा बन जाती है कि बुरे लोगों के साथ ही अच्छा होता है, हम अच्छे लोगों के साथ तो भगवान अच्छा नहीं करता है। आज इसी प्रश्न का आपको जवाब मिलेगा कि आखिर क्या कारण है कि अच्छे लोगों के साथ चीज़ें बुरी होती है और ऐसा क्यों हो रहा है। और अगर ऐसा बार-बार आपके साथ हो रहा है तो ये जो आपकी धारणा है इसमें कई सारी चीज़ें जो हैं आपको मैं आज आपके साथ साझा करने वाला हूँ। इसमें दो चीज़ें याद रखिएगा कि इसमें ग्रहों के अकॉर्डिंग क्या चीज़ें होती है, ज्योतिष के अनुसार कौन सी चीज़ें इस पर निर्धारण करती है, और दूसरी बात है कि क्या हम जो चीज़ें देख रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, उसके किन पहलुओं पर देख रहे हैं, यह भी हम बात करेंगे। क्योंकि जब कोई अच्छा व्यक्ति मुझे ये प्रश्न करता है मैं बहुत हताश होता हूँ, निराश होता हूँ, क्योंकि कोई भी अच्छा व्यक्ति है जो बहुत भावुक है, सरल है, लोगों की मदद करता है, मेरी उसके प्रति एक निजी संवेदनाएं भी हैं और मैं हमेशा चाहता हूँ कि वो व्यक्ति खुश रहे, उसके मन में कोई भी नकारात्मकता नहीं है, उसकी जो सकारात्मक ऊर्जा है वो इस दुनिया के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब कभी भी व्यक्ति बहुत अच्छा जो व्यक्ति होता है वो सभी लोगों को अच्छा समझता है। ये एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट है कि जो अच्छा होता है वो सबको अच्छा समझेगा, जो बुरा व्यक्ति होगा वो सबको बुरा समझेगा। तो चश्मा जो हमारा होता है हर एक व्यक्ति को अच्छा देखने का नज़रिया होता है। हम उस व्यक्ति की अच्छाई पर ध्यान देते हैं, न कि उसकी नेगेटिविटी पर ध्यान देते हैं। यह व्यवहार में होना एक अच्छी बात है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि अच्छा व्यक्ति यह चीज़ें होना तो ठीक है, लेकिन दूसरी बात कि जो अच्छा व्यक्ति होता है अपने मन में जो बातें होती वो तुरंत साझा कर देता है कि ये ऐसी बात है और यह बात है आपके साथ में। तो कड़वी बातें लग जाती व्यक्ति के मन में, कई बार उसके प्रति द्वेष उत्पन्न हो जाता है, कई बार एक नेगेटिव इमेज आपके बारे में क्रिएट हो जाती है, आप ऐसे हैं नहीं, आप तो सच बात कह रहे हैं। और तीसरा होता है कि एक अच्छे व्यक्ति के बारे में लोगों को डर लगता है, क्योंकि अच्छा व्यक्ति हर जगह अपनी जगह बना लेता है, अच्छा व्यक्ति हर व्यक्ति को प्रसन्न कर देता है, अच्छा व्यक्ति कहीं भी अपनी जगह बना सकता है, क्योंकि उसके मन में कोई अपेक्षा नहीं है, आपसे कुछ नहीं चाहिए उसे, वो सिर्फ और सिर्फ भाव और प्रेम का भूखा है। आपके प्रति वो बहुत ही संवेदनशील है, बहुत ज़्यादा ईमानदार है। तो एक अच्छे व्यक्ति की एक प्रभावी स्वाभाविक गुण है। लेकिन इसका जो दूसरा पहलू है कि जो लोग आपकी अच्छाई से जलते हैं, क्योंकि उनमें जिनमें अच्छाई नहीं होती वो आपसे जलता है, वो आपको दुखी देखना चाहते हैं, वो आपके बारे में नकारात्मक बातें करेंगे। और जो अच्छा व्यक्ति होता है ना, वो चीज़ें सहन करता है, रिप्लाई नहीं करता, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि ठीक है जो भी है let go कर देता है वो। तो रिप्लाई करें आप, जो गलत है उसे गलत कहने की शक्ति आपको कहना पड़ेगा। और दूसरी बात है कि जिन भी लोगों से आप व्यवहार कर रहे हैं, क्या वो आपके जो इनर साउंड है, आपकी सोल है, आपकी जो शुद्ध आत्मा है, क्या उस आत्मा के अकॉर्डिंग है? मतलब वो उतने ही सच्चे है भी कि नहीं, उसे एक बार परख ले, फिर आप आगे बढ़े। और तीसरा मूल बात है कि अच्छे व्यक्ति के साथ अगर कोई व्यक्ति कुछ भी बुरा करता है तो जो व्यक्ति कभी भी खुश नहीं रह पाता है। उसके पीछे रीज़न ये है कि जो अच्छा होता है, सरल होता है, ईमानदार होता है, सहज होता है, उस पर भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा होती है। और ये जो बात मैं आपसे कह रहा हूँ, ये आप अपने ऊपर अनुभव करके देख ले कि आप पर ईश्वर की कितनी असीम कृपा, आपको कहाँ कहाँ से ईश्वर ने बचाया नहीं होगा। आपको तमाम चीज़ें सभी हिंट कर देता है, बहुत हेल्प करता है ईश्वर। आप इसको सिर्फ अनुभव में समझ सकते हो और ये सिर्फ आपका निजी अनुभव हो सकता है। आप किसी को इस बात को लेकर नहीं समझा सकते कि मेरे साथ क्या-क्या पॉजिटिव ईश्वर ने किया और जिसकी वजह से मैं आज सुरक्षित हूँ। तो एक अच्छे व्यक्ति के साथ वो ऊर्जा, वो प्रकृति हमेशा उसके साथ रहती है, उसकी मदद करती है, चाहे कितने भी बुरे हालात क्यों ना हो, कितनी भी विपरीत अवस्था क्यों ना हो, हमेशा उसकी मदद करती है। तो अपनी अच्छाई हमेशा बरकरार रखें, इस बात को, नेगेटिविटी को मन से निकालें। आप अच्छे हैं, आप खुश हैं, बहुत बड़ी बात है। ओम नमः शिवाय।